Hello guys, welcome back to my channel. आज जो है हम प्रैक्टिकल क्वेश्चंस करने जाएंगे partnership firms के, ठीक है। partnership firms। इससे पहले जब हम प्रैक्टिकल स्टार्ट करने जा रहे हैं तो उससे पहले मैंने आपको प्रैक्टिकल करने के लिए कुछ नोट्स भी प्रोवाइड किए थे, जहां पर मैंने आपको एक्चुअल में नोट्स दे रखे हैं। उनमें मैंने आपको बताया था कि जब हम पार्टनरशिप के प्रैक्टिकल करेंगे तो उस टाइम पे हमें क्वेश्चन में net profit as per P and L account, as per P and L account आपको गिवन होगा। उस पी एंड एल अकाउंट के प्रॉफिट को आपने कहाँ तक लेकर आना होगा, बुक प्रॉफिट में, ठीक है। सबसे पहले आपको जो नेट प्रॉफिट दे रखा है उसमें आपने कुछ एडजस्टमेंट करनी होगी। उस एडजस्टमेंट को करते करते उस नेट प्रॉफिट को हमने बुक प्रॉफिट में लेकर आना होगा। फिर जो बुक प्रॉफिट होगा उस बुक प्रॉफिट के अंदर हमने और कुछ एडजस्टमेंट्स करनी होगी। एक्चुअल में हमें ये निकालना होगा कि कितना एक्चुअल में इनकम बनता है partnership firm का। तो उसको हमने कैसे करना है, सबसे पहले आप क्या लेंगे, book prof-, sorry net profit लेंगे। Net profit as per P and L account question में ही आपको मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आपने उसकी वैल्यू लिख दी। उसमें हमने क्या करना होता है, ऐड करते हैं हम लोग जो भी सैलरी हम पार्टनर को देंगे। अगर हमने किसी तरह की सैलरी पार्टनर्स को दी हुई है और उसको हमने पी एंड एल अकाउंट में क्या कर रखा होगा, डेबिट, तो उसको हमने ऐड कर देना है, ठीक है। और जो भी एक्सपेंसेस हमारे डिसअलाउड होते हैं, जो भी आइटम्स डिसअलाउड हैं उन सारे आइटम्स को ऐड करना है, ठीक है। और जितने भी एक्सपेंसेस अगर आपके अलाउड हैं और उनको अगर हमने डेबिट या फिर हमने क्रेडिट कर रखा है तो उनको हमने माइनस कर देनी है उन आइटम्स को जो कि आपकी अलाउड हैं, या किसी तरह की अदर सोर्स की जो इनकम्स हैं वो अगर आपको गिवन है अदर सोर्स की इनकम्स, तो उसको आपने क्या करना है, माइनस कर देना है, ठीक है। उसके बाद अगर हमारे पास कोई इंटरेस्ट है, इंटरेस्ट दे रहे हैं पार्टनर्स को, तो उस इंटरेस्ट का जो 12% का इंटरेस्ट जो होता है वो एग्जाम्प्ट रहता है, यानी उसका पार्टनर्स के लिए एग्जाम्प्ट होता है, ठीक है। तो इसको हम ऐड कर देंगे इसके अंदर, और इन एक्सेस अगर 12% से ज़्यादा है तो वो हमारा डिसअलाउड हो जाता है, तो इस वजह से इस आइटम को हम क्या कर देते हैं, ऐड कर देते हैं। तो ये जब सारी हम आइटम्स को ऐड लेस कर देते हैं उसके बाद हमारे पास निकल कर आता है बुक प्रॉफिट। बुक प्रॉफिट को निकालने के बाद अब हम जो कैलकुलेशन करते हैं वो हम कैलकुलेशन करते हैं calculation of total income of firm.
ठीक है, फर्म की टोटल इनकम को कैलकुलेट करेंगे कैसे? जो भी हमें बुक प्रॉफिट गिवन है, ठीक है, उस बुक प्रॉफिट में अब हम लेस करेंगे remuneration given to partners. Partners को जो भी रेम्यूनरेशन देंगे उसको लेस करेंगे। अब उस रेम्यूनरेशन को कैसे देखेंगे? इस रेम्यूनरेशन को निकालने का हमारा फॉर्मूला क्या होता है? Least of the following, least of the following. Least क्या है? पहला actual remuneration paid to partners. Partners को एक्चुअल कितनी रेम्यूनरेशन दे रहे हैं? रेम्यूनरेशन के अंदर आपका सैलरी, बोनस, कमीशन ये सब इंक्लूड होता है, ठीक है। उसके बाद सेकंड पॉइंट है amount calculated under section forty B. Forty B के अंदर जो अमाउंट कैलकुलेट होगा और जो एक्चुअल रेम्यूनरेशन पे की जाएगी, इनका लीस्ट लेंगे और लीस्ट वाला लेस कर देंगे, ठीक है। जब हम लीस्ट वाला जो है लेस कर देते हैं, उसके बाद हमारे पास अगर किसी भी तरह की प्रॉफिट या गेन होता है वो ऐड हो जाएगा। उसके बाद किसी अदर इनकम्स दे रखी है हमें, other source incomes, other sources incomes, उसको हम माइनस कर देंगे। हमारे पास निकल कर आ जाएगा gross total income of G T I, G T I यानी gross total income of the firm. फिर उसमें डिडक्शन दे देते हैं, फिर जो भी टैक्स पे किया जाएगा फर्म के द्वारा वो लेस वगैरह करके सब कुछ आ जाता है, ठीक है। अब इसमें हमने जो अमाउंट अब मेन कैलकुलेट करना है फोर्टी बी के अंदर, तो वो सेक्शन फोर्टी बी के अंदर कौन सा अमाउंट और कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो हमने क्या करना है, सबसे पहले, सबसे पहले on rupees three lakh, three lakh rupees के ऊपर जो हमारा बुक प्रॉफिट आया होता है, ठीक है, ये वाला जो बुक प्रॉफिट मान लो हमारा फाइव लाख रुपीस आया है, ठीक है, फाइव लाख रुपीस है तो तीन लाख के ऊपर नाइन्टी परसेंट निकालेंगे बुक प्रॉफिट का, ठीक है, ये तीन लाख के ऊपर नाइन्टी परसेंट निकलेगा। और इस तीन लाख के ऊपर जो हम नाइन्टी परसेंट निकालते हैं ना, उसको हम क्या कर देते हैं, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड से कंपेयर करते हैं। कंपेयर करने के बाद जो भी अमाउंट ज़्यादा होता है उसको ले लेंगे, ठीक है। उसके बाद on balance income, जो भी बैलेंस इनकम होगी बुक प्रॉफिट की वो लेंगे और उसका हमने कितना लेना होता है? सिक्सटी परसेंट ठीक है? सिक्सटी परसेंट लेंगे, फिर जो आएगा वो ले लेंगे। इसका टोटल करा। ये जो टोटल है ये यहाँ पे लिखोगे, फिर एक्चुअल जितना भी रेमुनरेशन पे किया जा रहा होगा वो लिखोगे। इन दोनों में से जो भी लीस्ट ऑफ द फॉलोइंग होगा वो आपने यहाँ ले लेना है। फिर उसके बाद कोई पीजीबीपी की इनकम है या हमारी अदर सोर्स की इनकम है उसको हम लोग माइनस कर देते हैं, पीजीबीपी की इनकम्स को ऐड कर देते हैं और उसके बाद हमारे पास टोटल जीटीआई निकल आता है। ठीक है, अगर हमारे पास मान लो बुक प्रॉफिट फाइव लाख है तो थ्री लाख के ऊपर नाइन्टी परसेंट का अगर हम निकालते हैं तो हमारे पास कितना आ जाएगा? Two lakh seventy thousand. फिर टू लाख सेवेंटी थाउजेंड और one fifty, whichever is more, more कौन सा है? टू लाख सेवेंटी थाउजेंड, तो वो लिख दिया। ठीक है, फिर हमने सिक्सटी परसेंट निकालना है। आप किसका निकालोगे? फाइव लाख में से तीन लाख का तो हो गया, बचा बैलेंस कितना? टू लाख। तो टू लाख का जब हम सिक्सटी परसेंट कैलकुलेट करेंगे तो उस केस में सिक्सटी परसेंट हमारे पास आ जाएगा one lakh twenty thousand. One lakh twenty thousand plus two lakh seventy thousand कितना आ जाएगा? थ्री लाख नाइन्टी थाउजेंड। तो हमारा अब आ गया थ्री लाख नाइन्टी थाउजेंड। अब ये थ्री लाख नाइन्टी थाउजेंड पहला बी वाला पार्ट आ गया जो हमने कैलकुलेट करा है अंडर सेक्शन फोर्टी बी। अब मान लो हमारी एक्चुअल रेमुनरेशन हम जो है वो पे कर रहे थे फोर लाख रुपीज़ की, ठीक है, तो इन वा-, इन दोनों में से कौन सा लीस्ट है? फोर्टी बी वाला थ्री लाख नाइन्टी थाउजेंड। तो जो हमारा बुक प्रॉफिट हमारा निकल कर आया था फाइव लाख रुपीज़ का, उसमें हमने लेस कर देना है उस रेमुनरेशन को, कितने की? थ्री लाख नाइन्टी थाउजेंड की। बाकी बैलेंस जो बचा वो हमारा क्या निकल आएगा? जीटीआई। अभी जीटीआई में से हमने जो भी डिडक्शंस देनी होंगी वो दे देंगे under section eighty C to section eighty U. Deduction देने के बाद हमारे पास क्या निकल आएंगी? Total income of the partnership firm. ठीक है, इस तरह से क्वेश्चन को करना है। अब मैं आपको एक दो क्वेश्चन करा देती हूँ कि समझ में आ जाएगा। अब देखो जो टोटल इनकम है firm of a firm X Y Z in which X Y और जेड जो है वो पार्टनर्स हैं और प्रॉफिट एंड शेयरिंग रेशियो क्या है उनकी one is to two is to three और पी एंड एल के अकॉर्डिंग प्रॉफिट कितना दे रखा है one lakh thirty one thousand eight hundred for the previous year two thousand twenty two twenty one. In computing the total income of one lakh thirty one thousand eight hundred, जब इन्होंने अपनी टोटल इनकम को यानी यहाँ प्रॉफिट को कंप्यूट करा है तो उस केस में इन्होंने ये ये आइटम्स को डेबिट किया है। ठीक है, सैलरीज दे रखी है one lakh thirty thousand X की और वाई की सैलरी हमें गिवन है वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड की। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कितना है ट्वेंटी परसेंट का। बाकी, Thirty five hundred, fourteen thousand और ten thousand five hundred X Y Z का, और बोनस टू जेड है फिफ्टीन थाउजेंड का, कमीशन गिवन है five thousand, twelve thousand five hundred और सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड की एक्स वाई जेड की, ठीक है। जेड ने कैपिटल बोरो करी है और उसके ऊपर इंटरेस्ट पे करता है लेंडर को सेवेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ का। अब तीनों पार्टनर की इनकम को भी निकालना है और टोटल इनकम निकालनी है फर्म की, और फर्म ये कहता है कि 184 की सेक्शन को फुलफिल करती है, इसका मतलब उसको रेमुनरेशन वगैरह की डिडक्शन अलाउड हो जाती है, लेकिन अगर वो नहीं करती होती तो उसको डिडक्शन अलाउड नहीं होती, ठीक है। तो हमने सबसे पहले क्या लिखा है, नेट प्रॉफिट लिख दिया। आइटम्स कौन कौन सी हमें अभी अलाउड नहीं होंगी, हमने कहाँ तक जाना है नेट प्रॉफिट से लेके बुक प्रॉफिट तक, तो उसमें सैलरी, सैलरी बोनस कमीशन, मैंने आपको बोला था रेमुनरेशन के अंदर ही आ जाते हैं, तो इनके अलग अलग इन्होंने ले लिए, सैलरी ले ली, रेमुनरेशन कौन सा है कमीशन ले लिया, और बोनस दे रखा था जेड का फिफ्टीन थाउजेंड, इन सबको ऐड करा तो हमारे पास कितना आया, ये तो आ गया सैलरी का one lakh thirty thousand plus one twenty, two lakh fifty thousand, fifteen thousand की बोनस जेड को दे रखी थी और कमीशन दे रखी है एक्स वाई जेड की, वो ले ली। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल अगर एक्सेस है ट्वेल्व परसेंट से तो हम लेते हैं यहाँ पर बुक प्रॉफिट को कैलकुलेट करने के लिए, तो एक्सेस है क्योंकि यहाँ ट्वेंटी परसेंट का गिवन है, इसका मतलब क्या है यहाँ पे एक्सेस गिवन है। तो अब हमने इसका ट्वेल्व परसेंट तक का कैसे निकालोगे, हमने कितना लिया थर्टी फाइव हंड्रेड, कितने परसेंट का लिया ट्वेंटी परसेंट का, कितने परसेंट का लिया है ट्वेंटी परसेंट का, डिवाइड कर दोगे ट्वेंटी से, और लेना कितने का चाहिए था ट्वेल्व का, एक्सेस कितना ले लिया एट परसेंट, तो इसको हम जब कैलकुलेट करेंगे तो कितना आ जाएगा फोर्टीन हंड्रेड। इसी तरह से हम वाई का कैलकुलेट करेंगे, फोर्टीन थाउजेंड का लिया ट्वेंटी परसेंट का और एक्सेस कितना ले लिया आठ परसेंट, तो ये ट्वेल्व परसेंट का निकल कर आ जाएगा, ठीक है। मतलब जो एक्सेस है वो निकल कर आ जाएगा, फिर बाकी हम ट्वेल्व परसेंट का पार्टनर्स की कैपिटल में ऐड कर देंगे। फिर हमारे पास बुक प्रॉफिट निकल कर आ गया, कितना निकल कर आया four lakh forty three thousand. फिर हमारे पास बुक प्रॉफिट है four lakh forty three thousand, इसमें से हम रेमुनरेशन ऐड लेस करते हैं, तो रेमुनरेशन में सैलरी बोनस प्लस कमीशन, तो टोटल कितना हो गया two lakh fifty thousand plus fifteen thousand plus कितना था कमीशन थर्टी फाइव थाउजेंड का। क्या क्या ऐड किया इसमें two lakh fifty thousand plus हमारा फिफ्टीन थाउजेंड प्लस हमने ऐड करा है थर्टी फाइव थाउजेंड, तो हमारे पास एक्चुअल सैलरी कितने की आ जाएगी थ्री लाख की, ठीक है। अब देखो, अब इसके बाद हमने क्या करना है, four lakh forty three thousand का हमारे पास बुक प्रॉफिट था, तो अब हमने कौन सी वाली एक्चुअल रेमुनरेशन तो हम कितना दे रहे हैं तीन लाख रुपए का दे रहे हैं, तो अब हमने क्या देखना है फोर्टी बी सेक्शन का अंदर कितना अमाउंट हम कैलकुलेट करेंगे, तो नाइन्टी परसेंट निकालेंगे फर्स्ट थ्री लाख का, यानी four lakh forty three thousand में से थ्री लाख का नाइन्टी परसेंट निकाला तो टू लाख सेवेंटी थाउजेंड, बाकी कितना बचा one lakh forty three thousand, उसका सिक्सटी परसेंट निकाला तो कितना बचा Three eighty five thousand eight hundred. इन दोनों का टोटल करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा three lakh fifty five thousand eight hundred. ठीक है, अब थ्री लैख और three lakh fifty five thousand eight hundred whichever is lesser, जो भी लेसर वाला अमाउंट होगा वो लेना है। तो लेसर वाला अमाउंट क्या है हमारे पास, थ्री लाख का, थ्री लाख ले लिया, टोटल इनकम आ गई फर्म की। अब हमने टोटल इनकम निकालनी है पार्टनर्स की। ठीक है, पार्टनर्स की इनकम निकालने के लिए हमेशा ये ध्यान रखना है जो पार्टनर्स को फर्म की इनकम में एग्जम्पशन मिल जाती है, यानी बारह परसेंट तक की फर्म की इनकम में एग्जम्पशन होती है, तो उतना बारह परसेंट का पार्टनर्स के लिए टैक्सेबल होगा। ये जो इंटरेस्ट है, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, ये ट्वेल्व परसेंट तक का है, अप टू ट्वेल्व परसेंट। अब हमने क्या करना है, एक्चुअल इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हमारे पास कितना था, थर्टी फाइव हंड्रेड का। ठीक है, तो ये जो थर्टी फाइव हंड्रेड का था इसमें से हमने एक्सेस कितना निकल निकाला था, एट परसेंट वाला फोर्टीन हंड्रेड, बाकी कितना बचा ट्वेंटी वन हंड्रेड। तो ट्वेंटी वन हंड्रेड यहाँ पर पार्टनर्स के लिए टैक्सेबल होगा। इसी तरह से जो हमारा इंटरेस्ट ऑन कैपिटल वाई के लिए था वो था फोर्टीन थाउजेंड और एट परसेंट कितना था फिफ्टी सिक्स हंड्रेड, तो fourteen thousand minus fifty six hundred कितना आ जाएगा एटी फोर हंड्रेड, ऐसे ही सिक्सटी थ्री हंड्रेड आ जाएगा। ठीक है, फिर अब हमने रेमुनरेशन ऐड करनी है। अब हमारी रेमुनरेशन क्या है, एक्स को क्या क्या मिल रहा था, एक्स को जो है सैलरी मिल रही थी वन लाख थर्टी थाउजेंड की, क्योंकि इसकी डिडक्शन तो पार्टनर को यहाँ पे मिल गई ना, सैलरी और बोनस और कमीशन की, है ना। तो यहाँ पर रेमुनरेशन एक्स को क्या मिल रही थी, एक तो उसको सैलरी मिल रही थी वन लाख थर्टी थाउजेंड की, प्लस एक्स को जो है कमीशन मिल रहा था फाइव थाउजेंड का, वो ऐड करा तो उसको एक्चुअल रेमुनरेशन कितनी हो गई one lakh thirty five thousand की। वाई को, वाई को क्या क्या मिल रहा था, वाई को मिल रहा था वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड की सैलरी मिल रही थी वाई को, और साथ ही साथ उसको क्या मिल रहा था, कमीशन मिल रहा था बारह पाँच सौ का, वो ऐड कर दिया। इसके बाद अगर हम सी जेड का देखें तो जेड को सैलरी नहीं मिल रही थी, लेकिन जेड को बोनस मिल रहा था फिफ्टीन थाउजेंड का, वो हो गया, प्लस कमीशन हो गई seventeen thousand five hundred rupees की, ये ऐड करी तो हमारे पास टोटल एक्चुअल कमीशन आ गई thirty two thousand five hundred. इन दोनों का टोटल करा तो टोटल इनकम ऑफ पार्टनर्स भी यहाँ पर आ गई। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास एक्स वाई जेड जो है वो पार्टनर्स हैं और इक्वल पार्टनर्स हैं, यानी उनका जो शेयर होगा प्रॉफिट और लॉस में वो इक्वली होगा। नेट इनकम दे रखी है one lakh fifty thousand rupees की और फर्म के पास हाउस प्रॉपर्टी की इनकम है fifty thousand before deducting local tax paid, यानी इसमें लोकल टैक्स जो होता है म्यूनसिपल टैक्स वो पे नहीं किया गया अभी, और यहाँ पर हाउस प्रॉपर्टी का कोई रिपेयर नहीं कराया गया है, उसकी अमाउंट भी यहाँ पर डिडक्ट नहीं हुई है। लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन दे रखा है फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ का। नेट इनकम को कैलकुलेट करने के लिए इन्होंने क्या क्या डेबिट किया है, या क्रेडिट किया है fifteen thousand paid as rent to Y for the premises. Premises के लिए यानी उसने रेंट पर ले रखी है और अपने पार्टनर से रेंट पर ले रखी है और उसका रेंट कितना पे करते हैं, पंद्रह हज़ार रुपये का। साठ हज़ार रुपये की सैलरी पे करते हैं जेड को और सोलह हज़ार रुपये की सैलरी पे करते हैं ए को। Who was admitted to the firm as an equal partner in a place of X. X के प्लेस पर जिस दिन वो रिटायर हुआ है उसके एक दिन पहले उसको रखा गया ए को और उसको सैलरी कितनी देते हैं, सिक्सटीन थाउजेंड की। ठीक है, जेड और ए जो है वो वर्किंग पार्टनर्स हैं। एडमिसेबल डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन कितने का लगेगा, पाँच हज़ार रुपये का। जनरल एक्सपेंसेस हैं आपके फोर्टी थाउजेंड के और बैड डेप्ट रिजर्व हैं फिफ्टीन थाउजेंड के। अब यहाँ पे टोटल इनकम और टैक्स लाइबिलिटी कंप्यूट करनी है और इन्होंने ये बोला है कि फर्म किसी भी तरह से सेक्शन 184 की कंडीशंस को पूरा नहीं करती। जो हमने पहले क्वेश्चन किया था उसमें 184 की कंडीशंस को पूरा करती थी, अब इसमें 184 सेक्शन की कंडीशन को वो पूरा नहीं कर रही है। अब इन्होंने नॉर्मली हाउस प्रॉपर्टी की इनकम को कैलकुलेट किया है, फिफ्टी थाउजेंड की हाउस प्रॉपर्टी थी, पाँच हज़ार का लोकल टैक्स था वो इन्होंने माइनस कर दिया। एनुअल वैल्यू आई, एनुअल वैल्यू पर एक डिडक्शन होती है standard deduction thirty percent of annual value, वो दे दी। हाउस प्रॉपर्टी की इनकम आ गई thirty one thousand five hundred. Profit दे रखा है one lakh fifty thousand rupees का, ये रहा, ठीक है, वो ले लिया। रेंट ऑफ प्रीमाइजेस हमेशा हमें अलाउड हो जाते हैं क्योंकि ये ऐसे एक्सपेंडिचर हैं जिनकी जो पीजीबीबी की इनकम में उसको अलाउ कर दिए जाते हैं। सैलरी जो पार्टनर्स को दी गई है वो डिसअलाउड होती है, डेप्रिसिएशन अलाउड हो जाता है। उसके बाद जनरल एक्सपेंसेस जो हैं वो आपके अलाउड हो जाते हैं, बैड डेप्ट रिजर्व या किसी भी तरह का जो रिजर्व होता है वो आपका डिसअलाउड हो जाता है। तो इनकम कितनी आ गई बिजनेस से, two lakh forty one thousand, ठीक है। कैपिटल गेन से इनकम कितने की हुई है, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ की, तो हम, तो हमने टोटल करा तो टोटल इनकम आ गई three lakh twenty two thousand five hundred. उसके बाद यहाँ पर टैक्स लाइबिलिटी को कंप्यूट करना है। सबसे पहले हम क्या करते हैं, जो स्पेशल रेट्स होते हैं उसके ऊपर टैक्स लगाते हैं। लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हमें गिवन था ट्वेंटी परसेंट पर, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पर टैक्स लगेगा फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ पर, वो लगाया टेन थाउजेंड। बाकी balance income two lakh forty one thou sorry three lakh twenty two thousand five hundred में से जब हम फिफ्टी थाउजेंड माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा, two lakh seventy two thousand five hundred. और इसके ऊपर कितने का टैक्स लगेगा, थर्टी परसेंट का। ये क्यों लगेगा, क्योंकि हमारा normal tax rate partnership firm के लिए थर्टी परसेंट का होता है, तो वो हमने लगा दिया। बाकी बचा उसके ऊपर हमने हेल्थ एंड एजुकेशन सेस लगा दिया और टैक्स लाइबिलिटी हमारे पास कितनी आ गई, ninety five thousand four twenty, ठीक है। नेक्स्ट हम क्वेश्चन करेंगे कि ये जो है सेक्शन 184 की कंडीशन को पूरा करती है। उसके बाद एबीसी वाले पार्टनर्स हैं और उनकी प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो क्या है, three is to two is to one, और फर्म का नेट प्रॉफिट गिवन है two lakh forty four thousand और यहाँ पर उन्होंने इस अमाउंट को डेबिट किया है, सैलरी को डेबिट किया है फोर थाउजेंड पर मंथ, जो सैलरी किसको दे रहे हैं, सी को दे रहे हैं, रेंट दे रहे हैं नाइनटीन थाउजेंड पे कर रहे हैं ए को, For the proportion of the building owned by A in which the firm's office was situated और फेयर रेंटल वैल्यू कितनी है? टेन थाउजेंड की। Interest on capital thousand, two thousand और थ्री थाउजेंड गिवन है। उसके बाद कमीशन पे की गई है बी को फोर्टी थाउजेंड की। एक्सपेंडिचर कुछ इनकर्ड किए गए हैं जो कि बिजनेस प्रीमाइसिस पर इनकर्ड किए गए हैं और किसकी बिजनेस प्रीमाइसिस है वो पार्टनर ए की और कितने एक्सपेंडिचर्स हैं वन थाउजेंड के। फिर डोनेशन है फाइव थाउजेंड की और चेक से दी गई हैं किसी एक अप्रूव्ड बॉडी को, ठीक है। अगर किसी तरह से डोनेशन अप्रूव्ड बॉडी को दी गई है, ठीक है, बिना किसी फैमिली प्लानिंग वगैरह के है, तो उस केस में आपकी फिफ्टी परसेंट की डोनेशन अलाउड हो जाती है, ठीक है। उसके बाद सैलरी बी के सन को दी गई है और वो क्वालिफाइड मैनेजमेंट ग्रेजुएट पर्सन है और अपनी सर्विसेज देता है। फिर यहाँ पे नेट प्रॉफिट दे रखा है two lakh forty four thousand का, जिसके अंदर आपकी ट्वेल्व थाउजेंड की interest on government security given है, यानी इसमें इंक्लूड है। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, इसको माइनस कर देंगे। तो इनको इन्होंने अलग से माइनस करके दिखा रखा है, आप यहीं नीचे माइनस कर सकते हैं, लेस कर सकते हैं। Income not taxable under business head, ठीक है, क्योंकि बिजनेस हेड की इनकम नहीं है, ये अदर सोर्स की इनकम है, तो हम माइनस कर देंगे। पहले हमने प्रॉफिट लिया two lakh forty four thousand का, सैलरी ऐड कर देंगे, इनएडमिसेबल एक्सपेंस है, कमीशन ऐड करेंगे, एक्सपेंसेस रिपेयर ऑफ के लिए जो किए गए थे थाउजेंड रुपीज़ उनको ऐड करेंगे, डोनेशंस, डोनेशंस आपकी कितनी है पाँच हज़ार रुपये, इसकी आपको बाद में डिडक्शन अवेलेबल हो जाती है, लेकिन ये आपके एक्सपेंसेस अलाउड नहीं होते, ठीक है। एक्सेस रेंट ऑफ ए, अब यहाँ पर क्या है कि अब उसने एक्चुअल में रेंट कितना पे किया है, देखो फेयर रेंटल वैल्यू तो दस हज़ार रुपये थी, लेकिन वो पे कितना कर रहे हैं उन्नीस हज़ार रुपये, तो नौ हज़ार रुपये ज़्यादा पे कर रहे हैं, जितने की वैल्यू है उतने की ही एग्जम्पशन मिलती है। तो नाइनटीन थाउजेंड में से टेन थाउजेंड माइनस किए तो वो आ गया नाइन थाउजेंड। यहाँ पर ऐड करा तो हमारे पास आ गया three lakh forty seven thousand. Three lakh forty seven thousand आने के बाद यहाँ पर आपने interest on government security minus कर देना है, बारह हज़ार रुपये की बुक प्रॉफिट आ गया। बुक प्रॉफिट के अंदर आपने बिजनेस प्रॉफिट को कैलकुलेट करना है, कैसे करोगे। बुक प्रॉफिट निकल कर आया है three lakh thirty five thousand का, लेस करेंगे अलाउेबल रेमुनरेशन, तो एक्चुअल में कितनी है remuneration eighty eight thousand rupees की, कैसे forty eight thousand plus forty thousand कितना हो गया एटी एट थाउजेंड, क्योंकि हम सैलरी दे रहे हैं फोर्टी एट थाउजेंड सी को प्लस बी को हम कमीशन दे रहे हैं फोर्टी थाउजेंड की, तो यही दोनों हमारे पास रेमुनरेशन गिवन है, तो ए एटी एट थाउजेंड की हो गई। और स्टैचुरी लिमिट यानी जो अंडर सेक्शन फोर्टी बी के अंदर जो हमने लेनी है वो वाली देखेंगे, कैसे देखेंगे, प्रॉफिट कितना है three lakh thirty five thousand, first three lakh पर टू लैख सेवेंटी थाउजेंड और बाकी थर्टी फाइव थाउजेंड पर सिक्सटी परसेंट निकाल लिया।
उसके बाद इसमें से हमने कौन सी वाली देखनी होती है, लेसर वाली, तो इनमें से लेसर जो भी होगा वो ले लेते हैं। लेसर कौन सा है, एटी एट थाउजेंड, वो ले लिया, माइनस कर दिया। उसके बाद हमारे पास फर्म्स का बिजनेस प्रॉफिट आ गया, कितना आया, two lakh forty seven thousand. Business income है हमारे पास, टोटल इनकम निकालनी है। बिजनेस इनकम है two lakh forty seven thousand की और अदर सोर्स की इनकम हमें गिवन है ट्वेल्व थाउजेंड की। ऐड करी two lakh fifty nine thousand और एक हमें डिडक्शन दे रखी थी डोनेशन की जो कि थी फाइव थाउजेंड और चेक से पेमेंट हुई है। और ये जो डिडक्शन होती है ये फिफ्टी परसेंट एडमिसेबल होती है, तो इसका फिफ्टी परसेंट निकाल लेंगे, कितना आ जाएगा twenty five hundred. Total income आ गई two lakh fifty six thousand five hundred. अब यहाँ पर salary to B's son is admissible expense because firstly B's son is not the partner in the firm and secondly because he is getting salary on account of his specialized technical services. इन्होंने क्या बोला है कि जो हमें सैलरी दे रखी थी ना बी के सन की, अब हमने उसको ऐड इसलिए नहीं करा, इनएडमिसेबल क्यों नहीं है, क्योंकि एक तो वो काम जो अपना कर रहा है उसकी खुद की टेक्निकल सर्विसेज की वजह से कर रहा है, और दूसरी बात वो पार्टनर भी नहीं है फर्म का, तो इस वजह से ये जो सैलरी है ये एडमिसेबल रही है। ठीक है, फिर उन्होंने बोला कि यहाँ पर अब हमें जो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दे रखा था थाउजेंड, टू थाउजेंड और थ्री थाउजेंड, तो उन्होंने कहा है कि वो हमने कोई रेट नहीं दे रखा, तो हम यही मानेंगे कि उन्होंने ट्वेल्व परसेंट तक के ही करके दिया होगा। ठीक है, तो यहाँ पर आज हमारा partnership firm वाला चैप्टर कंप्लीट हो जाता है और प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये चैप्टर कंप्लीट है। सो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.